Hello guys, welcome to cook with 7vik's mom. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही सिंपल 10 मिनट में बनने वाले नमकीन चावल की recipe, जो बहुत ही इजी बनने में है और खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty है। बिल्कुल सिंपल मसालों के साथ, कुछ भी एक्स्ट्रा वेजीज और मसाले मैंने इसमें ऐड नहीं किए हैं और मिनटों में बन के रेडी हो जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की recipe. तो इसके लिए मैंने सबसे पहले एक कुकर में चार चम्मच घी डाला है। इसमें घी डालना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि मेन जो टेस्ट आता है इस चावल का, नमकीन चावल का, वो घी से आता है। इसके बाद मैंने जो है आधा चम्मच इसमें जीरा ऐड किया है। इसमें जीरा की क्वांटिटी थोड़ी एक्स्ट्रा ही रखनी है। इसके बाद मैंने दो ये तेज पत्ते लिए हैं जिसे ऐड किया है। जब ये हल्के से ब्राउन हो जाए, इसके बाद मैंने दो medium size के प्याज को बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है। ये मैंने चॉपर में इस तरीके से बिल्कुल बारीक प्याज को चॉप कर लिया है। इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करके मैंने इसे लो फ्लेम पे लाइट ब्राउन होने तक पकाया है। तो जब ये इस तरीके से लाइट ब्राउन हो जाए तो इसके बाद मैंने इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक तिहाई चम्मच मैंने इसमें धनिया पाउडर ऐड किया है और आधा चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं इसमें। इसके बाद मैंने इन सभी मसालों को इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद इसे दो से तीन मिनट के लिए मैंने पकाया है बस। बस दो से तीन मिनट बाद मैंने इसमें दो medium size के आलू को इस तरीके से छोटे साइज़ में कट करके इसमें ऐड किया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे मैंने इसके साथ ही दो cup पानी ऐड किया है इसमें। तो मैं यहाँ पर एक cup चावल लूँगी, तो इसलिए मैंने इससे डबल दो cup पानी डाला है। यानी आप जितने भी चावल बनाएं उससे डबल आपको इसमें पानी ऐड करना है। इसके बाद मैंने इसे ढक के एक बॉयल आने तक इसे पकाया है। जब इस तरीके से एक बॉयल आ जाए इसमें, इसके बाद मैंने ये एक cup जो Rice है उसे वॉश करके इसमें ऐड कर दिया है। आपको पहले भिगो के Rice रखने की ज़रूरत नहीं है, आप उसी टाइम पे वॉश करके इसमें ऐड कर दीजिएगा Rice को। ऐड करने के बाद मैंने इसे अच्छे से मिक्स करके कुकर बंद करके इसमें एक विसल लगाई है लो फ्लेम पे। तो एक विसल बाद हमारे Rice बिल्कुल रेडी हो जाएंगे सर्व करने के लिए। तो एक विसल लग चुकी है इसमें, तो आप देख सकते हैं जो हमारे Rice हैं वो बिल्कुल रेडी हैं, अच्छे से पक चुके हैं और इसमें जो आलू हमने ऐड किया था वो भी अच्छे से पक चुके हैं। बहुत ही खिले खिले बनते हैं ये namkeen rice. तो चलिए इसे सर्व करते हैं अब। तो आज मैंने आपके साथ शेयर की है नमकीन चावल की ये recipe जो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, इसे कोई भी बना सकता है और बहुत ही ज़्यादा tasty बनते हैं। बिल्कुल 10 मिनट में बन के रेडी हो जाते हैं और घर में बच्चे हो चाहे बड़े हो, सबको ये Rice बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। आप बच्चों के अकॉर्डिंग इसमें कम मिर्च डाल सकते हैं और बड़ों के अकॉर्डिंग आप इसमें ज़्यादा मिर्च डाल के उन्हें सर्व कर सकते हैं। तो अगर आपको ये मेरी recipe पसंद आए तो घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही tasty बनते हैं Rice. और मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें।